नमस्कार, आप देख रहे हैं Sansad Television का विशेष कार्यक्रम नेशनल इवेंट्स और मैं हूं आपके साथ राजीव कुमार सिंह। भारत की परंपरा में नैतिक धनोपार्जन यानी एथिकल वेल्थ क्रिएशन को हमेशा सराहा गया है और प्रोत्साहित किया गया है। दिल्ली में भारतीय कंपनी सचिव संस्थान के पचपनवें स्थापना दिवस समारोह को संबोधित करते हुए राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने ये बातें कही। इस मौके पर उन्होंने कहा कि एक सशक्त और समर्थ भारत के निर्माण में आईसीएसआई का योगदान सराहनीय है। इस संस्थान ने अपने आदर्श वाक्य सत्यम वद धर्मम चर यानी सत्य बोलो और नैतिकतापूर्ण आचरण करो के अनुकूल कार्य करके न केवल कुशलता और दक्षता का परिचय दिया है, बल्कि उत्कृष्टता के नए आयाम और मानक भी स्थापित किए हैं। राष्ट्रपति ने इस बात पर संतोष जताया कि आईसीएसआई की लगभग 50 प्रतिशत सदस्य महिलाएं हैं। यह महिला सशक्तिकरण और सम्मान अधिकार की दिशा में एक बड़ा कदम है।
राष्ट्रपिता के बताए गए सात सीन्स में से तीन सीन है wealth without work, knowledge without character और कॉमर्स विदाउट एथिक्स। उपरोक्त तीन सीन्स में संबंधित सीख सदैव आपके मार्गदर्शक होने चाहिए। आपको ये याद रखना चाहिए कि बिजनेस एथिक्स से ज़्यादा जरूरी है एथिक्स इन बिजनेस। आपको आपको ये भी सुनिश्चित करना है कि देश में व्यापार और निवेश बढ़ाने के लिए बनाए गए कानूनों का सदुपयोग हो।
तिरसठवें राष्ट्रीय रक्षा महाविद्यालय के पाठ्यक्रम प्राध्यापकों और सदस्यों ने आज राष्ट्रपति भवन में राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू से मुलाकात की। इस अवसर पर राष्ट्रपति ने कहा कि आज हमारी सुरक्षा चिंताएं क्षेत्रीय अखंडता के संरक्षण से कहीं आगे तक फैली हुई हैं और इसमें अर्थव्यवस्था, पर्यावरण, ऊर्जा सुरक्षा और साइबर सुरक्षा सहित कल्याण के अन्य आयाम भी शामिल हैं। सशस्त्र बलों की भूमिका का पारंपरिक सैन्य मामलों से परे भी विस्तार हुआ है। जटिल रक्षा और सुरक्षा परिवेश में भविष्य के संघर्षों के लिए अधिक एकीकृत बहुराज्य और बहु एजेंसी दृष्टिकोण की आवश्यकता होगी। इसलिए एनडीसी पाठ्यक्रम भविष्य के जटिल सुरक्षा माहौल से व्यापक तरीके से निपटने के लिए सैन्य और सिविल सेवा अधिकारियों को तैयार करने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। राष्ट्रपति ने कहा कि वैश्विक भू राजनीतिक वातावरण गतिशील है और कई चुनौतियां खड़ी करता है।
डोमिनिकन गणराज्य और भारत अपने संबंधों को मजबूत बनाने की दिशा में अग्रसर हैं। इसी क्रम में डोमिनिकन गणराज्य की उपराष्ट्रपति रकेला पेना रोड्रिग्स भारत के तीन दिवसीय दौरे पर हैं। डोमिनिकन गणराज्य की उपराष्ट्रपति ने आज दिल्ली में उपराष्ट्रपति जगदीप धनखड़ से मुलाकात की। इस दौरान दोनों नेताओं के बीच व्यापार, फार्मास्यूटिकल्स, आईसीटी, कृषि, खाद्य प्रसंस्करण, अंतरिक्ष, उच्च शिक्षा, क्षमता निर्माण, आयुर्वेद और योग समेत विभिन्न क्षेत्रों में सहयोग बढ़ाने पर चर्चा हुई। बैठक के दौरान महासागर विज्ञान और चिकित्सा उत्पाद विनियमन में दो सहयोग समझौतों ज्ञापनों पर हस्ताक्षर किए गए। उपराष्ट्रपति जगदीप धनखड़ ने आज दिल्ली में अपने निवास पर IAS 2021 बैच के सहायक सचिव स्तर के अधिकारियों से मुलाकात की। इस मौके पर उपराष्ट्रपति ने अधिकारियों से समर्पण भाव से राष्ट्र निर्माण के लिए काम करने का आह्वान किया। उन्होंने कहा कि भारत बहुत तेजी से आगे बढ़ रहा है और दो हज़ार सैंतालीस में जब देश स्वतंत्रता की शताब्दी मनाएगा तो वह दुनिया का नेतृत्व कर रहा होगा। ऐसे में IAS अधिकारियों की जिम्मेदारी और बढ़ जाती है।
You are chosen by destiny to serve our motherland Bharat for larger global welfare. बहुत सही कहा मैडम ने, we are on march to 2047. हमारा लक्ष्य है भारत एट 2047. आप सबके सब will be in very critical positions. You will be part of decision making. You will be steering governance. आपके कंधों पर तब बहुत बड़ा भार होगा। I therefore call you foot soldiers of Bharat at 2047. When Bharat will celebrate centenary of its independence, Bharat का क्या दिशा होगी, क्या दशा होगी, क्या स्थिति होगी, दुनिया में क्या नाम होगा, इसमें आपका करिश्मा, आपका कर्तव्य बहुत हद तक आएगा। इतने बड़े हवन में आपकी जो आहुति है वो गेम चेंजर होगी।
इस मौके पर उपराष्ट्रपति ने कहा कि देश में अब बदलाव आया है, भ्रष्टाचार अब बीते जमाने की बात हो गई।
हमने वो जमाना देखा है where power corridors were infested by power brokers.
करप्शन का बोलबाला था। Corruption was the norm. Power brokers used to dictate terms. देखते देखते कहाँ आ गए। Power corridors have been sanitized. Power brokers who used to extra legally leverage decision making, वो पता नहीं कौन से जमाने की बात है, हम भूल गए। ये चेंज आया है।
उपराष्ट्रपति ने कहा कि देश में हमेशा कहा गया कि कानून से ऊपर कोई नहीं है, लेकिन सही मायनों में ये अब हकीकत बना है।
कानून से ऊपर कोई नहीं है। ये पहले एक कहावत थी, आज हकीकत है। कोई कितना ही बड़ा हो, किसी भी खानदान का हो, whatever be the lineage, the law is always above you. You have to conform to rule of law. कानून के सामने सब बराबर है। And we are lucky to have at a global level very robust judicial system where you can get justice and on some occasions at a speed unknown to any part of the world.
Lok Sabha अध्यक्ष ओम बिरला ने अपने संसदीय क्षेत्र कोटा में युवा खिलाड़ियों के लिए नवनिर्मित यूथ हॉस्टल का आज लोकार्पण किया। उन्होंने उम्मीद जताई कि इसके दूसरे चरण कार्य जल्दी ही प्रारंभ होंगे। इस मौके पर उन्होंने कहा कि देश के अन्य शहरों से पर्यटन, खेल और अन्य कारणों से कोटा आने वाले युवाओं और खिलाड़ियों को यूथ हॉस्टल सुविधाजनक आश्रय की सुविधा प्रदान करेगा। उन्होंने कहा कि विभिन्न प्रदेशों के युवा साथ रहेंगे तो उनमें एकता की भावना भी मजबूत होगी। लोकसभा अध्यक्ष ने कहा कि यूथ हॉस्टल में दूसरे चरण का निर्माण कार्य शीघ्र प्रारंभ होगा। उन्होंने कहा कि कोटा में अंतर्राष्ट्रीय स्तर के स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स के निर्माण के प्रयास करेंगे, जहां एक ही छत के नीचे सारी सुविधाएं मिलेंगी। लोकसभा अध्यक्ष ने यह भी कहा कि देश की शक्ति का केंद्र युवा हैं, उनके मार्ग में बाधाओं को दूर करने के लिए हम प्रतिबद्ध हैं।
राजस्थान में कोटा भी स्पोर्ट कॉम्प्लेक्स के रूप में देश और दुनिया में जाना। अब हमारी निगाह अंतर्राष्ट्रीय स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स बनाने की है, जिसमें एक छत के नीचे सारे स्पोर्ट्स की गतिविधियां एक छत के नीचे मिले, जहां एक छत के नीचे लोगों को जो खिलाड़ी हैं प्रशिक्षण के लिए उनको एक छत के नीचे मिले। ये कुछ आधा सपना अभी बूंदी में पूरा हुआ है। 25 करोड़ की लागत से बूंदी में सिंथेटिक ट्रैक बना। कोटा में मैं हमारे अजीज कोच साहब कहते थे कि कोटा में सिंथेटिक ट्रैक कब बनेगा। बिना सिंथेटिक ट्रैक के एथलेटिक कोई प्रतियोगिता में भाग नहीं ले सकता। लगातार प्रयास करने के बाद कोटा में नहीं, बूंदी के अंदर भी 40 किलोमीटर इलाके के अंदर दो सिंथेटिक बने।
प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की अध्यक्षता में आज हुई केंद्रीय मंत्रिमंडल की बैठक में कई अहम फैसलों को मंजूरी दी गई, जिसमें उज्ज्वला योजना के लाभार्थियों के लिए तीन सौ रुपये प्रति सिलेंडर सब्सिडी देने, राष्ट्रीय हल्दी बोर्ड की स्थापना समेत कई निर्णय शामिल हैं। इसके अलावा तेलंगाना में समक्का सरक्का केंद्रीय जनजातीय विश्वविद्यालय की स्थापना के लिए केंद्रीय विश्वविद्यालय अधिनियम 2009 में संशोधन को भी मंजूरी दी गई। सरकार ने उज्ज्वला योजना के लाभार्थियों के लिए एलपीजी सब्सिडी प्रति सिलेंडर एक सौ रुपये बढ़ा दी है। प्रधानमंत्री उज्ज्वला योजना के लाभार्थियों के लिए एलपीजी सब्सिडी दो सौ रुपये प्रति सिलेंडर से बढ़ाकर तीन सौ रुपये प्रति सिलेंडर करने को मंजूरी दी गई है। केंद्रीय मंत्रिमंडल ने तेलंगाना और आंध्र प्रदेश के बीच फैसले के लिए अंतरराज्यीय नदी जल विवाद अधिनियम उन्नीस सौ छप्पन के अंतर्गत कृष्णा जल विवाद न्यायाधिकरण द्वितीय के टर्म्स ऑफ रेफरेंस को भी मंजूरी दी है। विवाद के समाधान से दोनों राज्यों में विकास के नए रास्ते खुलेंगे। सरकार ने राष्ट्रीय हल्दी बोर्ड की स्थापना को अधिसूचित किया है। राष्ट्रीय हल्दी बोर्ड हल्दी के बारे में जागरूकता, खपत और निर्यात बढ़ाने के लिए वैश्विक स्तर पर नए बाजार विकसित करने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाएगा। इससे तेलंगाना के किसानों की मांगें पूरी होंगी। बोर्ड नए उत्पादों में अनुसंधान और विकास को बढ़ावा देगा। भारत से हल्दी का निर्यात 2030 तक एक बिलियन डॉलर तक पहुंचने की उम्मीद है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की अध्यक्षता में आर्थिक मामलों की मंत्रिमंडलीय समिति ने उत्तरी कोयल जलाशय परियोजना के बाकी बचे कार्यों को संशोधित 2430 करोड़ रुपए की लागत से पूरा करने के लिए जल शक्ति मंत्रालय के प्रस्ताव को अपनी मंजूरी दे दी है। कार्य पूरा होने पर परियोजना से झारखंड और बिहार के चार सूखाग्रस्त जिलों में बयालीस हजार तीन सौ एक हेक्टेयर क्षेत्र को सिंचाई सुविधा मिलेगी। फिलहाल हमारे विशेष कार्यक्रम नेशनल इवेंट्स में इतना ही। आप देखते रहिए Sansad TV. नमस्कार।